नमस्कार। जब बड़ी भारी मुश्किल आए, जब आपके जीवन में बहुत बड़ा संकट आए, तो अच्छे अच्छे लोग पता है डगमगा जाते हैं, पैरों नीचे धरती फिसल जाती है। अभी हाल ही में आपने देखा होगा, अडानी, गौतम अडानी का हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, पूरा बिजनेस साम्राज्य था सब हिल गया, अरबों का साम्राज्य करोड़ों पे आ गया। तो जब संकट आए तो क्या करना चाहिए? कभी ऐसा तो होता ही नहीं कि आपके जीवन में हमेशा सुख ही सुख रहेगा, दुख आएगा ही नहीं। आता है आपके जीवन में भी दुख भी आया होगा और सुख भी आया होगा, और अब आगे भी सुख भी आएगा दुख भी आएगा, लेकिन जब भयंकर दुख आए तब क्या करना चाहिए? अधिकतर लोग टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, लेकिन जो ये बातें जानते हैं ना, वो दुख में भी निखर कर सामने आते हैं। तो जब संकट आए तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो मन और दिमाग को कभी विचलित मत होने देना। जब संकट आता है ना, तब आदमी का दिमाग काम करना बंद हो जाता है और मन में बड़ी भारी टेंशन होने लग जाती है। मन एकदम धक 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 करने लगता है और दिमाग काम करने बंद लग जाता है। तो सबसे पहले तो मन और दिमाग को विचलित मत होने देना, इसको कंट्रोल में रखना। अपने आप से कहना कि बुरा समय आया है तो अच्छा समय भी आएगा। अपने आप को कंट्रोल रखना। जब इस वक्त अपने आप के ऊपर आपने कंट्रोल खो दिया ना, तो बस कहता है ना कि मुसीबत के समय में हिम्मत से काम लेना चाहिए, तो वही बात है। अपने मन को और अपने दिमाग को कभी भी विचलित मत होने देना। सेकंड, नकारात्मक विचार आएंगे, हजारों आएंगे, ध्यान रखना। कोई यूं कहते हैं कि आप संकट के समय पॉजिटिव विचार लो और पॉजिटिव दिमाग लो, ये बातें भूल जाओ आप। जब संकट में होंगे तो हजारों नेगेटिव दिमाग आपके दिल और दिमाग में आएंगे, आप नहीं रोक पाओगे। लेकिन एक तरीका कर सकते हो। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि संकट के समय नेगेटिव विचार ज्यादा आते हैं और पॉजिटिव विचार कम आते हैं। नेगेटिव विचारों को आप नहीं रोक पाओगे, लेकिन आपको नेगेटिव विचारों के ऊपर पॉजिटिव विचारों को हावी करना है। बस ये करना। खूब सारे नेगेटिव विचार आ रहे हैं, लेकिन आपको पॉजिटिव विचारों को ज्यादा अपने दिमाग में लाना, नेगेटिव विचारों के ऊपर पॉजिटिव विचारों को हावी करना। और जब पॉजिटिव विचार हावी हो गए ना आपके नेगेटिव विचारों पर, तो आपकी मुसीबत इजीली निकल जाएगी और आप संकट के समय में सही तरीके से काम करोगे और आप हिम्मत नहीं हारोगे। तो नेगेटिव विचारों को आप नहीं रोक सकते हो, कुछ भी करके, चाहे आप लाख कोशिश कर देना, नेगेटिव विचार तो आएंगे, लेकिन आप एक काम जरूर कर सकते हो, आप पॉजिटिव विचारों को नेगेटिव विचारों पर हावी करो, बस आपके मन में वही जोश, उत्साह और उमंग पैदा होगा। संकट के समय में जल्दबाजी में फैसला मत लेना। अधिकतर क्या होता है, जब संकट आती है तो लोग अपना दिल दिमाग काम नहीं करता, वो जल्दबाजी में फैसला लेते हैं, ये कर देते हैं, वो करते, ये करते। ध्यान रखना, संकट भी थोड़े समय के लिए होता है और सुख भी थोड़े समय के लिए ही होता है। बाकी तो जिंदगी नॉर्मल चलती है, दुख भी लंबा नहीं चलता है और सुख भी लंबा नहीं चलता है। अधिकतर जिंदगी आदमी की क्या चलती है, नॉर्मल चलती है। इसलिए जब संकट आए तो जल्दबाजी में कभी फैसला मत लेना, आराम से सोचना, समझना और आगे सोचना कि यार इन फ्यूचर के लिए अभी जो मैं फैसला ले रहा हूँ, इन फ्यूचर के लिए मेरे लिए क्या नुकसानदायक होगा और क्या बेनिफिट होगा, सोच समझ कर फैसला लेना। अपना धैर्य कभी मत खोना। सब कहते हैं ना कि मुश्किल समय में धैर्य मत खोना, बस यही है, मुश्किल समय में धैर्य बनाए रखना। आज बुरा समय आया है तो कल अच्छा समय भी आएगा। अधिकतर लोग मुश्किल समय में अपना धैर्य खो देते थे और जब धैर्य खो देते हैं ना, तब वो हिम्मत हार जाते हैं, और जब हिम्मत हार जाते हैं ना तो वो डूब जाते हैं निराशा में, हताशा में। तो मुश्किल समय में धैर्य कभी मत होना, तो मुश्किल समय में धैर्य कभी मत खोना। तो ये चार बातें आप जरूर रखना जब आपके लाइफ में संकट आए तो। संकट और मुसीबत आराम से कट जाएगी, आप हताशा और निराशा में नहीं डूबोगे।